नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल की किचन रेसिपी विद सीमा में। तो आज मैं बना रही हूँ चिली पोटैटो, जो बच्चे और बड़ों सभी के फेवरेट होते हैं ये, और बनाना भी काफ़ी आसान है और खाने में क्या ही कहना। तो चलिए इसकी प्रिपरेशन करते हैं। मैंने आलू लिया है बड़े साइज़ में, जो लंबे शेप में होते हैं ना, उनको मैंने लिया है। उसे काटना काफ़ी आसान होता है, क्योंकि चिली पोटैटो बनाना है ना, तो लंबे लंबे शेप में काटना है हमें, फिंगर शेप में, इसलिए हमें इस तरह का लंबे शेप में आलू चाहिए। अब हम इनको पील कर लेंगे। आलू को पील कर लिया है मैंने। अब आलू को अच्छी तरह से वॉश करके उसके बाद हम इसे कट कर लेंगे। इस तरह से फिंगर शेप में हमें आलू को कट करना है। एक समान तो कटेगा नहीं, कुछ उन्नीस बीस तो होना ही होना है, तो उससे कोई दिक्कत नहीं आएगी हमें। बिल्कुल मोटा भी नहीं काटना है और पतला भी नहीं काटना है। ये देखिए कट चुका है आलू। इसे पानी में ही डाल के रखेंगे, वरना डार्क हो जाएगा आलू, क्योंकि बाहर रखेंगे ना तो काला पड़ जाता है, डार्क हो जाता है, तो इसलिए हम पानी में ही डाल कर रखेंगे। अब हम क्या करेंगे, एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई हो या कुछ हो, कुछ भी होगा, जैसे सॉसपेन हो और भगोने हो, किसी भी चीज़ में आप पानी डाल के इसको बॉईल करना है आलू को। और आलू को हंड्रेड परसेंट नहीं कुक करना है, फिफ्टी परसेंट कुक करना है। बस तीन से चार मिनट कुक करना है बस। देख लेते हैं, चेक कर लेते हैं, हो चुका है फिफ्टी परसेंट। अब हम इसे निकाल लेंगे ड्रेन में।
आलू में बिल्कुल पानी नहीं होना चाहिए, इसलिए बिल्कुल ठंडा कर देना है आलू को, ताकि पानी बिल्कुल सूख जाएगा। तो जब तक आलू ठंडा हो रहा है, तब तक हम क्या करेंगे, शिमला मिर्च लेंगे, capcicum. इसे आलू के शेप में ही काटना है, क्योंकि हम चिली potato बना रहे हैं ना तो इस वजह से आलू के शेप में काटना है। तो मैंने तीनों कलर में लिया है, मेरे पास पड़े हुए थे। अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं आएगी। और मैंने spring onion थे तो वो भी मैं कट कर लूँगी। दो हरी मिर्च लिया है, उसे भी कट कर लूँगी। अदरक और लहसुन भी कट कर लूँगी मैं, और एक प्याज भी कट करना है। तो आलू को मैंने एक बॉल में ट्रांसफ़र कर दिया है, बिल्कुल ठंडा हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें एक टेबल स्पून हम डालेंगे कॉर्नफ्लावर। इसे अच्छी तरह से कॉर्नफ्लावर को आलू में कोट करना है, मिला लेना है। इसके बाद हम डालेंगे एक टेबल स्पून maida. इसे भी अच्छी तरह से कोट करना है maida को, बिल्कुल आराम आराम से मिलाना है। इसमें अब हम डालेंगे वन फोर स्पून हम डालेंगे चिली पाउडर और इसके बाद पाँच मिनट के लिए इसे रेस्ट करने देंगे। ये देखिए बिल्कुल कोट हो चुका है। ये देखिए बिल्कुल maida और कॉर्नफ्लावर दोनों कितना बढ़िया से हो गया ना। अब बिल्कुल crispy crispy बनेगा ये, हम फ्राई करेंगे तो। अब हम कढ़ाई में तेल डालेंगे और आलू को डीप फ्राई करना है। तेल गरम हो चुका है, तब इसमें आलू डालेंगे।
सारे आलू एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़े थोड़े करके डाल डालेंगे और फ्राई करेंगे। और सेलो फ्राई करना है। जब फ़र्स्ट टर्म करेंगे ना फ्राई तो सेलो फ्राई करना है। सेकेंड टर्म में फुली फ्राई करना है। सेलो फ्राई हो चुका है, अब हम निकाल लेंगे। जो बाकी बचे वो भी हम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल crispy crispy हो चुका है आलू। सेकेंड टर्न भी पूरा हो गया, अब हम इनको निकाल लेंगे। अब एक कढ़ाई लेंगे, उसमें सरसों का तेल डालेंगे थ्री टेबल स्पून। तेल गरम हो जाएगा, इसके बाद हम डालेंगे बारीक कटा लहसुन, अदरक और हरी मिर्च। तीनों को गोल्डन ब्राउन होने तक हमें भुनना है। अब हम इसमें डालेंगे प्याज और capcicum. दो मिनट तक इसे भी भुनना है ताकि capcicum जो है अच्छी तरह से कुक हो जाएगा। वैसे भी capcicum को कुक होने में ज़्यादा टाइम लगता नहीं है। ये देखिए capcicum कुक हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे चिली सॉस, एक टेबल स्पून। एक टेबल स्पून हम डालेंगे green chilli sauce. मैंने red chilli sauce डाल दिया है, अब green chilli sauce डालेंगे इसमें। और एक टेबल स्पून हम डालेंगे dark soya sauce. इसमें आप चाहें तो विनेगर भी डाल सकते हैं वाइट वाला, लेकिन अभी मेरे पास अवेलेबल नहीं है तो मैंने स्किप कर दिया है इसको।
इन सबको एक साथ मिला लेना है। इसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो मैं सिंपल पानी ऐड नहीं करूँगी इसमें। इसमें पानी में थोड़ा सा एक टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर ऐड करके उसमें घोल करके उसके बाद डाल दूँगी। उससे क्या होगा, थिकनेस आ जाएगा। अब इनको एक मिनट के लिए अच्छी तरह सबको मिक्स कर लेना है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। वन टेबल स्पून हम डालेंगे white til. और मैंने बारीक काट के रखा था मैंने spring onion, वो भी इसमें हम डाल देंगे। लास्ट में हम डालेंगे फ्राई किया हुआ आलू। और आलू डालने के बाद तीन से चार मिनट तक इन सबको मिला लेंगे अच्छी तरह से। और इस तरह से हमारा चिली पोटैटो तैयार हो चुका है। बिल्कुल crispy crispy लगेगा ये खाने में। हम गर्मा गर्म इसे सर्व करेंगे तो बिल्कुल आलू क्रिस्पी रहेगा। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी आप कमेंट्स करके ज़रूर बताएँगे। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे आप। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.